सब्सक्राइब किजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाटे रजा को और बेल आइकन को प्रेस किजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिक्शन कि हम अल्ला से ऐसा नहीं डरते जैसे डरने का हक है अगर सेसी टीवी कैमरे की जड़ में हो तो लोग अपने गुटके का थूक भी निगल लेते हैं लोग थूकते नहीं यह वहाँ अगर थूकूँगा तो पता हUNGूँ मेरे बारे में लोग क्या गुमान करेंगे सई, अगर सीसी टीवी केमरे की नजर में है तो इनसान ठूकता भी नहीं और अल्लह की नजर में उसकी निगाह में हम है हर वक्त वो हमें देख नहां है और क्या क्या हम नहीं करते इससे बड़ी मुनाफिकत और जिन्दिकित क्या होगी कि अगर इंसान इंसान को देखे तो इंसान के बैटने का अंदास भी मोतात हो अगर कैमरा लगा हो ना तो इस टेज पर लोगों के बैटने का अंदास भी मोतात होता है लोग नाक नहीं पे हाथ नहीं रखते लोग कोई ऐसी उच्छी हरकत नहीं करते जिसकी वजा से लोग म Bishop उडऄ ये नाम रखे ये कुछ कहे अगर कैमरे में कैपयो रहे हो अपने जैसे इनसान के बनाएवे कैमरे में तो कितनी महताद लाइफ हो जाती है और कुद्रत की निगा में बलके कुद्रत के कैमरे केंदर कैपयो रहे है और भी लिखा जा रहा है, रिकार्ट बनराए है घरा है, बात आगे बढ़ाने से पहले उस आराभी के स्वाल की तरफ और मेरे आका की जवाब की तरफ जाने से पहले ये बात भी कहूँगा दुसरों के देखा देखी अल्ला को मानने वाली कौम के हालाद भी बदलते जा रहे हैं अब डिसमबर का आखरी अफ़ता है और शायद इसी अफ़ते के अंदर 31 डिसमबर होगी जिसे लोग 31 नाइट के नाम से जानते हैं यही सब होगा और अब ये लानत और नहुसत बड़े शहरों से मगरबी शहरों से चलते चलते मश्रिक में आई और मश्रिक में भी बड़े जै वो हिंद के बड़े बड़े शहरों से अब हमारे मालेगाओं शेहर के अंदर भी ये नहूसत और लानत आ गई थे अब यहां भी 31 नाइट का इहत्माम होने लगा है इसलिए कि लोग मरूब इतने हो गए हैं मगरीबी तहजीब से अंग्रेजों से अंग्रेजों की तहजीब से उनके कल्चर से इतने मरूब हो गए अब अपनी आभी हो रहा है और जिनको मिलादुन नभी के मौके पर जो बेचैनी रहती थी शिर्क और बीदत के फत्वे देने की इस वक्त वो कुछ कहने के लिए तैयार ले जबके यही 31 नाइट का मौका है शराब जिना लिवातत बतकारी बच्फेली डांस बारों का आबाद किया जाना पैसों का लुटाना पैसों का जाए करना यह सब कुछ हो रहा है बलकि अभी तो हमारे शहर माले गाओं के एक बुरका फरोश ने बुरका मेकर ने अखबारात के अंदर मजमून शाय किया शाय करवाया उसने मजमून लिखा मजमून का खुलासा यह है कि हमारे शहर के बुरका फरोश के पास जो लड़किया या उसका नुमाइंदा बुरका सिलाने के लिए ले जाता है वो 31 नाइच से पहले बुरके का मुतालबा करता है और उनका कहना ये है उस बुरका फरोश का कहना ये है कि ये सिलसला बरसों से चल रहा है अब यहां पर कहने की बात ये है दो चीजे है एक तो ये कि अगर 31 नाइट के लिए बुरके सीए जा रहे हैं तो कहीं ऐसा तो नहीं कि मुस्लिम बेटलियां भी 31 नाइट में शरीक हो रही है अगर ये सूरते हाल है तो फिर चलो बर पानी में डूब मरने की बात है क्योंकि जिस मजभब ने औरत को नमास पढ़ने के लिए जमाद के साथ मस्जिद में जाने से रोग दिया फितने की वज़ा से असल हुक्म तो यही है असल हुक्म दोर रिसालत से यही है कि औरत मस्जिद में जा सकती है लेकिन फितने के खौफ से स्यदना फारूक आज़म ने रोग दिया कि नहीं अब अरतों की इजद को खत्रे में देकर या उरतों की कहفie को देकर उनकी आबरू को बचाने के लिए फारूक आजम ने कहा अब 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 अल्ला के घर में नहीं आएंगी इजद की ह्फाज़द की खातिर और फिर रोग दिया गया औरतों को मजजिस से तो जिस मजभब के अंदर औरतों की इजद के तहफुश की खातिर औरतों को मजजिस में जाने से रोग दिया गया है उस मजभब की मानने वाली बेटियां फिर 31 नाइट मनाने के लिए किस तरीके से बारों की तरफ जा सकती है किस तरह आबरों का सौदा कर सकती है अगर गुंबदो मीनार के शहर में ये बात है तो हम बहुत दर्द के साथ ये कहते हैं ये बहुत बड़ा आलमिया है बाप को भाई को घर के लोगों को तवज्जे करना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है लेकिन मेरा गुमान कहता है मेरे दिल की आवास कहती है मेरे जमीर की आवास कहती है कि मेरे शहर माले गाउं की बेटियां ऐसा नहीं कर सकती अगर आज भी उनके अंदर एमानी जजबा हया गैनत परेजगारी मौजूद है तो फिर ऐसा क्या हो रहा है तो बात ये है जो लड़कियां मजभी है जो लड़कियां मस्लकी है जो लड़कियां मश्रबी है यानि दीन धरा मस्लक और मजभ से जिनका तालुक है वो गतान ऐसी नहीं है बलके वो लोग जो जराई पेशा लोग है वो बुरके को बदनाम करने के लिए या जो मुश्रिकीन है जो जिनका इसलाम से तालुक नहीं है वो लोग बुरके को बदनाम करने के लिए जब जिना की अड़ों पे जाते हैं तो बुरके पहन करके जाते हैं जब जिना की अड़ों पे जाते हैं तो बूरकें के साथ जाते हैं, उसकी वजा ये है, कि बूर्ख एक इस तिन से दो शिकार हो जाए, एक तो उनका चेहरा बच जाए, और दूसरा ये, कि बूर्खका पहनने वाली बच्चियां वद्राम हो जाए, अब ऐसी नासुक सूरते हाल में बूरकें वाली की इज्ड भ उसका तरीका सबसे खुबसूरत जो मेरे जहन में आता है वो ये है कि फिर हम ये बुरका ये न पहने मेरी बेटियां ये बुरका न पहने मेरी बेहने ये बुरका न पहने बलके जो मदनी बुरका है जो मुस्तफा जान रहमत के दोर में पहना जाता था वो बुर्का बच्चियां पहना शुरू कर दे तो आवारा लड़कियों में और कनीजान फातिमा के अंदर दोनों में फर्क हो जाएगा आप कहेंगे ये मदनी बुर्का कौन सा है मदिने बाले की तह्जिब के मतावि बुर्का कौन सा है औरते जब चलती थी तो ऐसा लगता था कि जैसे उनके सरों पे कौवे बेठे हुए और इतना धीला ढाला होता तो उस पे कोई डिजाइन नी होती थी उस पे कोई रंग रोगन वाला मामला नी होता था यानि कि ये जो डिजाइन वाले बुर्के ये सब नी बहुत सादा सिंपल बुर्का होता था बलके आज से 900 साल पहले अमाम गजाली ने फत्वा दिया था कि डिजाइन वाला बुर्का पहनना नाजाईज है सिंपल बुर्के पर आ जाएं शरीफ लड़कियां अगर आबरू बचाना चाहती है तो फिर ये फर्क हो सकता है क्योंके जराइन पेशा लड़कियां तो ये सेंपल बुर्का नहीं पहन से जैसे जराइन पेशा लोग सुन्नते रसुल के साचे में नहीं डल सकते हैं आप देख रहे हैं जराइन पेशा लोग डाड़ियां रख लेते हैं लेकिन सुन्नत के साचे में नहीं ढल पाती हैं तो इसे लिए फिर फर्क हो जाता है कि असलों गुलाम मुस्तफा को ले जराइम पेशा लोग को ले तो इसी तरीयते से बुर्गे में भी एक पहचान बना ली जाए बुर्के सेंपल हो बड़ा भद्दा कपड़ा यहां तो किम्ती से किम्ती कपड़ा होगा एक दम सेंपल कपड़ा इस्जती बचाना है मैं कहता हूँ अगर सेंपल कपड़े में इस्जत बचती है तो वो डिजाइन वाले करोड रुपे के बुर्के से बहतर है क्योंकि इज़त से बाढ़ कर कोई चीज नहीं हम मुझमत करते हैं इसकी 31 नाइट को जो बुर्के का मिस्यूज हो रहा है मैं फिर कहता हूँ मुस्लिम बच्चिया मेरी कौम की इतनी बेबाक नहीं है इनका सयदा फातिमnya तुस जहरा से कोई तालग नहीं इसलिए जाती है वरना जो कनीज फातिमा होगी वो तो मर जाना पसंद करेगी लेकिन कभी बार में जाना पसंद नहीं करेगी इसलिए हमें भी थोड़ा सा ध्यान लखना पड़ेगा हमें भी थोड़ी तवज्जो करनी पड़ेगी हर नौजवान की जुत्थे अपने महले में बैटकर नजर रखे कौन कहां आता है कौन कहां जाता है थोड़ा सा इस पर शीफ नमाज होज़ा पढ़ करके अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं होती है यह जो इदारे बना बना रखे महलों के अंदर यह रात के तिन-तिन बजे तक पड़े रहकर क्यां उद्धे पड़े देकर टिवी देखने के लिए नहीं है यह जो महले के अँदारे कल्बे हैंना इनको अतना काम करना चाहिए यह बैटे महलों के इंदर और नजर रखे कौन चाहरा है और अगर किसी के कदम गलब तरफ उठते देखे तो उसके माबाप को तमभी करें अगर मुछले में रहना होगा तो मुझतिफा जान रहमत के गानून के relação जी गुझारना हो और मुझतिफा जान रहमत के कानून का है किसी मुलक के खिलाफ कानून नहीं है मुस्तफा जान रह्मत का कानून है दिल जितना उनका कानून है लोगों का बोज उठाना उनका कानून है खुद बूंगे रहके दुसरों को खिलाना उनका कानून है खुद बेट में पत्तर बान कर दुसरों को अता करना उनका कानून है गरीबों को माला माल करना उनका कानून है बेटियों की आबरो बचाना उनका कानून है बेटियों के सर्फे शवकत के हाथ लगना उनका कानून है बेटी आ जाए तो इस्तिक्बार के लिए खड़े हो जाना उनका कानून है यही सब तो उनका कानून है और क्या है बलके उनका कानून तो यह कि तेरी सीरत तेरी सूरत जमाने से निराली है तेरी हर हर अदा प्यारे दलीले बेमेसा अगर मेरी बेहनों तक की पैगाम पहुच रहे तो उनसे भी कहता हूँ अगर कोई इस बला से सर्शार है अगर कोई इस बला में सरशार है और इस बला से सरशार है तो उससे कहता हूँ ख़दा के लिए जवानी में रंग रेलिया मत करो एक दिन इस बदन पर जुनिया भी पड़नी है एक दिन ये बदन कबर में भी जाना है अगर कोई अपने हुसन की नमाईश करने के लिए और हुसन को रोकड़ा करने के लिए तैयार है तो उसको मालूम होना चाहिए कि अल्ला का अजाब बढ़ा सक्त इन्ना बत्शारब्विकल शदीद तेरे रब की पकड़ बड़ी सकते है और जिन मर्दों की तरफ जेवर और दौलत और बाइट पर घुमना और पारकों में गुमने की लालच में अगर कोई कौम की बेटी किसी का हाथ पकड़ कर जा रही है तो उसको मालूम होना चाहिए कि मर्दों का हाल गुलिस्ता के भौरों से भी ज्यादा खुदगर्ज है भौरा एक मर्तबा फूल का रस चूस करके जब भाग जाता है तो दुबारा कभी उदर का रुख भी नहीं करता यह याल मर्दों कभी अगर किसी ने कह दिया कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ तो वहाँ धेर हो जाना यह कोई अकलमंदी और दानिशमंदी नहीं एकौम की नादान बेटियों अगर किसी के एक जुमले पर कि मैं तुछ से प्यार करता हूँ धेर हो जाना सबसे बड़ी नहीं खेर दानिशमंदी का काम है क्योंके वो एक ही जुमले पर आपका पूरा रस नी चोड़ने के लिए तैयार है आपकी जवानी लुटने के लिए तैयार है आपकी आबरू लुटने के लिए उससे सवाल तो करती कि अगर वाकई उसके दिल में इतना दर्द बरा और प्यार बरा दिल होता तो वो अपनी दूद पिलाने वाली माँ से प्यार क्यों नहीं करता वो उल्ली पकड़ कर चलाने वाले बाप से क्यों प्यार नहीं करता वो दूद शरीक बेहन से क्यों प्यार नहीं करता जो बदबख्त और कमबख्त इसकदर हवस परस्त हो कि वो अपनी दुद बिलाने वाली मा से प्यार ना कर सके वो तुम से क्या प्यार कर सकेगा इसलिए खुदा के लिए अपनी हद में रहो इसलाम से बढ़ कर किसी का कोई खैरखा नहीं है इसलाम से बढ़ कर कोई ताफुस फराम नहीं कर सकता इसलाम से बढ़ कर कोई आबरु को तहफुज नहीं दे सकता इसलिए अगर कोई बुरके को बदनाम करना चाहते है तो इंशाला हम बुरके को तो बदनाम नहीं होने देंगे जैसे दारी बदनाम नहीं होने दी एक वक्त था कि लोग दाड़ी को टारगेट कर रहे थे लेकिन आज आ गए वही है दाड़ी को टारगेट करने वालों जब बाल सफेद हो जाते हैं तो फिर दाड़ी को टारगेट करने वालों को यह वही है आखिर दाड़ी में कुछ तो है कि मरने से पहले आपको दाड़ी सूज रही है दाड़ी में कुछ तो है अगर दाड़ी तहशतगर्दी की अलामत होती तो फिर बुढ़ापे में आपको क्या सूजा पता चला दाड़ी में कुछ तो है ये दाड़ी की बात बड़ी गाड़ी है आसानी से वहां तक रिसाई हो जाए तो अल्ला कबूल फर्मा ले तो लोग बहुत टारगेट कर रहे थे दाड़ी को लेकिन दाड़ी तो फिर दाड़ी है ना मुस्तफा जाने रहमत के सुन्नत और महबूब की सुन्नत में कभी दहशत गर्दी नहीं हो सकती लोग देर से आते हैं मगर वहीं आते हैं जहां मेरा महबूब होता है जहां मेरे आका सल्लाब ले सल्म की सुन्नत होती है अल्ला तबारक वो ताला महफूज रखे और बुर के कभी को भी ताफूस फराम करना है